तो हरियाणा सरकार की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। हरियाणा सरकार ने अभी अभी एक नोटिफिकेशन जारी किया है, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। 4 जनवरी 2022 का ये नोटिफिकेशन है। Preventive measures to contain the spread of corona virus, attendance of state government officials regarding. तो हरियाणा सरकार के जितने भी कर्मचारी हैं उनकी अटेंडेंस से संबंधित ये नोटिफिकेशन है। आप सभी को पता है कि कोरोना वायरस की वजह से हरियाणा सरकार बड़े कदम उठा चुकी है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि 5 जिलों में जो है 5 बजे तक दुकानें खुलेंगी और दोनों डोज को लेना अनिवार्य है। उसी क्रम में सरकार ने एक कदम आगे बढ़ाया है और अब जो हरियाणा सरकार के कर्मचारी है उन्हें रोटेशन बेसिस पर बुलाने का निर्णय लिया है। कब तक? 20 जनवरी 2022 तक। आप देख सकते हैं physical attendance of government servants below the level of under secretary shall be restricted to 50% of the actual strength. तो जो अंडर सेक्रेटरी से नीचे के एम्प्लॉयज़ हैं उनकी जो अटेंडेंस है वो 50% ही रहेगी, यानी कि 50% क्षमता के साथ ही काम करेंगे और बाकी 50% वर्क फ्रॉम होम करेंगे, घर से काम करेंगे, यानी कि रोस्टर फॉर्म में। A roster may be prepared according, accordingly by all the departments concerned. All officers of the level of under secretary equivalent and above are to attend office on regular basis. तो अंडर सेक्रेटरी या उससे अधिक जो ऊपर वाले कर्मचारी हैं वे रेगुलर बेसिस पर अपना काम करेंगे। पीडब्ल्यूडी यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटीज या फिर pregnant women employees shall be exempted from attending the office but are required to work from home. तो जो पीडब्ल्यूडी या फिर प्रेग्नेंट वुमेन जो एम्प्लॉइज हैं उन्हें एग्जेम्प्ट कर दिया गया है, ऑफिस आने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन घर से काम करेंगी। To avoid rush in commuting and lift and corridors, all officers who attend office shall stagger entry and exit timings, that is spread entry to office between 9 AM to 10 AM। तो भीड़ इकट्ठी नहीं करनी है अटेंडेंस के वक्त, लिफ्ट्स में, अ, जो है, अ, गैप में थोड़े थोड़े टाइम में उन्हें यूज़ करनी होगी। The head office, the head of office and HOD shall take care of all this aspects. All officials residing in containment zone. तो देखिए जो, अ, ऐसा एरिया जो कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया है सरकार ने, अगर वहाँ से कोई कर्मचारी आता है तो उन्हें भी ऑफिस आने की जरूरत नहीं है जब तक कि वो डी नोटिफाई ना कर दिया जाए वो area. Those officer staff who are not attending office and work, working from home shall be available on telephone. तो जो भी घर से काम करेंगे एम्प्लॉय वे जो है लगातार, अ, संपर्क में रहेंगे टेलीफोन के माध्यम से। Meetings as far as possible shall be conducted on video conferencing. तो अगर मीटिंग की कोई आवश्यकता है तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की जाएगी। All office official staff to ensure strict compliance. तो जितने भी सरकार की गाइडलाइंस हैं, अ, कोविड गाइडलाइन से संबंधित, कोविड से संबंधित, उनका पालन करना होगा, जैसे कि सैनिटाइजेशन, मास्क को पहनना होगा और entry of visitors outside, outsiders to the government office shall be curbed appropriately. तो बाहर के जो, अ, वो आते हैं, विजिटर्स आते हैं, उन पर भी लगाम लगानी होगी कि ऐसे ही ना आए, जब ज़रूरी हो तभी बुलाया जाए। Proper cleaning and frequent sanitization of work place particularly of the frequent touch surfaces shall be ensured by HOD. तो मैंने आपको कहा कि कोविड गाइडलाइंस का पालन करना होगा, जैसे कि प्रॉपर सैनिटाइजेशन का। These instructions may be brought to the notice of all concern. तो आप देख सकते हैं हरियाणा सरकार का नोटिफिकेशन है, काफ़ी बड़ी अपडेट है हरियाणा सरकार के कर्मचारियों से संबंधित कि रोस्टर फॉर्म में ऑफिस अटेंड करेंगे फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के साथ। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए।